प्रदेश में एक तरफ 2022 का चुनाव है वही नेताओ का एक पार्टी छोड़ दूसरी पार्टी में जाने का ग्रम जारी है जहां भाजपा छोड़नेता सपा और सपा छोड़नेता भाजपा की सदस्यता ग्रहट कर रहे हैं वही यूपी के फिरोजवाद में सपा से बागी हुए मुरायम जीहिं यादव के समदी हरियोम यादव ने आज समाजवादी पार्टी को तगड़ा जटका देते हुए डिप्टी सीम केश्यव प्रसाद मौरे दिनेश चंद्र सर्मा प्रदेश अध्यक्ष स्वक्तंत्र देव सिहं के समक्ष भासपा की सदस्चिता ग्रहट की समाजवादी पार्टी को भारी नुकसान हुआ आपको बटाने फिरो जब वाद में सिर्शा गंज विधानसवा सीट से तीन बार विधायक रहे हरियोम यादव ने प्रोफेसर राम गोपाल यादव के विरोध में खोला था मूर्चा मोदी लहर में निकाली थी समाजवादी पार्टी की सीष्ट लेकिन आज सपा से बागी हुए मुलायम सीह यादव के समदी सिर्शा गंज विधायक ने भाजपा की सदस्चिता ग्रहट कर समाजवादी पार्टी को भारी नुकसान दिया वही शिकवाद में उनके आवाज पर कारी करताओ को भाजपा की सदस्यता की खबर लगते ही खुशी की लहर दोडती ही समर्टकों ने मिठाई खिला कर जैसरी राम के नारी लगाए सिर्शा गंज से सचिन जैन की रिपोर्ट सकेच निउज चन्ता उनकी बठाई बांट रही है लड़ू बांट रही है और साम को और लड़ू बते ही खुशी में पार्ती जन्ता पाटी की सरकार बनने जा रही है उसको पूर बहुमवत में आने की सम्भावना है बांट रही में एक बहुत पथल पथल करने वाले हैं कुछी पलों में आप सभी लोगों को पता चलिया है मीडिया मद्धों को ये जानकारी मिलने वाली है अब बांट की जोने मुई है बीजेपी में इस बारे हो क्या किना चाहिए सभी को नमस्कार देखिए हर वो व्यक्ति जो राष्ट्रिय विचार धारा के बारे में चिंतन करता है अपने जिले के विकास के बारे में चिंतन करता है वो कहीना कहीं भारतिय जन्ता पार्टी मानसिक्ता का व्यक्ति है ये कहने में मैं बिलकुल पूरी तरीके से इततपर हूँ और ये सत्य है और विदाईजी एक फिस्वर में बहुत अच्छे व्यक्ति है और उन्होंने हमेशा समाज के विकास के बारे में चिंतन किया है अब मुझे पूरा दिश्वास है कि भारतिय जन्ता पार्टी पिछले रिकॉर्ड सबाद 300 से भी ज्यादा सीटन आईगी क्योंकि ऐसे जमीनी नेता जब पार्टी से जोगते हैं तो पार्टी को बहुत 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 बहुत